Hello friends, how are you all? I am Ashutosh and welcome in our channel supporting of pharmacy. So dear friend, आज हम लोग जा रहे हैं बात करने यूनिट थ्री human value. ठीक, अब देखिए यहाँ पे दिया गया है ट्रस्ट। ट्रस्ट का मतलब क्या होता है? विश्वास होता है। मान लीजिए यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, इन दोनों व्यक्तियों में कभी भी डाउट न रहे एक दूसरे में, ठीक, वह कौन सा वैल्यू है जो इन दोनों व्यक्तियों के डाउट को दूर करे, उसे बोला जाता है ट्रस्ट। एक दूसरे में हमेशा क्या बना रहे, हैप्पी बना रहे, प्रॉस्पेरस बना रहे, उसी को बोला जाता है ट्रस्ट। ठीक, तो ट्रस्ट क्या है? ट्रस्ट एक फंडामेंटल वैल्यू है इन रिलेशन, इन रिलेशनशिप में। अब यहाँ पे आता है रिस्पेक्ट। रिस्पेक्ट का मतलब क्या होता है? सम्मान होता है। रिस्पेक्ट का मतलब क्या होता है? सम्मान होता है। तो सम्मान क्या है? एक राइट इवोल्यूशन है। सम्मान क्या है? एक राइट इवोल्यूशन है। देखिए, जो कि इवोल्यूटेड होती है किसमें? मुझ में, I am. ठीक, तो respect means individuality. The sense of individuality is prime object. This is the first basic of step toward respect. हर एक व्यक्ति का अपना अपना सम्मान होता है। तो सम्मान का अर्थ है व्यक्तित्व या फिर व्यक्तित्व का भाव प्रधान वस्तु है। यह सम्मान की ओर पहला बुनियादी कदम है। एक बार जब हमने महसूस किया है कि हम अलग-अलग हैं, तभी हम जो है दूसरों से अलग खुद को देख सकते हैं। यानी कि हर एक व्यक्ति का, हर एक पोस्ट का अपना अपना सम्मान होता है। अब यहाँ पे आता है अफेक्शन। तो अफेक्शन का मतलब क्या होता है? अफेक्शन का मतलब होता है स्नेह। क्या होता है? स्नेह। तो स्नेह दूसरों से संबंधित होने की भावना है। स्नेह तब होता है जब मैं पहचानता हूँ कि हम दोनों एक दूसरे को खुश रखना चाहते हैं। देखिए यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, इन दोनों व्यक्तियों जो है आपस में खुश रखना चाहते हैं, वही बोला जाता है अफेक्शन। आगे दिया गया यहाँ पे केयर। केयर मतलब क्या होता है? देखभाल। ठीक, क्या होता है? देखभाल। तो देखभाल की भावना हमारे रिश्तेदार के शरीर का पोषण और सुरक्षा करने की भावना है। The feeling of care is the feeling to the nature and protect the body of our relative. Care is the level of active concern are like the negligence toward avoidance of possible dangers, mistakes, pitfalls and risk, demand of party, a duty or legal obligations. We understand human beings as a co-existence of the self and the body, and the body is an instrument of I based on the understanding. We take the responsibility of nurturing, मतलब पोषण, and protecting body of our relative. तो वही हमारा होता है केयर, मतलब देखभाल।
अब आता है अगला गाइडेंस। क्या आता है? गाइडेंस। तो गाइडेंस का मतलब होता है मार्गदर्शन। ठीक, तो अन्य में सही समझ और भावनाओं को सुनिश्चित करने की भावना को गाइडेंस कहा जाता है। ठीक, अगर ये दोनों बोल रहे हैं, मान लीजिए आपके पिताजी हैं, आपको गाइड करें, आपको जो है मतलब ऐसा वैल्यू है कि एक दूसरे को एक अच्छी दिशा में ले आते हैं। The feeling of ensuring right understanding, क्या हो? Right understanding and feeling in the other is called guidance. ठीक, तो गाइडेंस वही होता है कि अन्य में सही समझ, अन्य में सही समझ मतलब राइट अंडरस्टैंडिंग और भावनाओं को सुनिश्चित और भावनाओं को सुनिश्चित करने की भावना को गाइडेंस कहा जाता है, मतलब मार्गदर्शन कहा जाता है। अब देखिए, we also understand that the other is similar to me in his her या फिर his faculty of natural acceptance. अब यहाँ desire of wanting continuous happy हो गया, programme of living in harmony at all four level. The other is also similar to me in the potential of desire, thought and expectation. तो यही हमारा होता है गाइडेंस। ठीक, अब यहाँ पे आता है रिवरेंस। क्या आता है? रिवरेंस मतलब श्रद्धा। तो दूसरों में उत्कृष्टता को स्वीकार करने की भावना को ही श्रद्धा कहा जाता है। दूसरों में उत्कृष्टता को स्वीकार करने की भावना को ही श्रद्धा या फिर रेवरेंस कहा जाता है। The feeling of acceptance of excellence in the other, यानी कि दूसरों की, यहाँ पे दूसरों की उत्कृष्टता को जो आप एक्सेप्ट करते हैं उसी को बोला जाता है रिवरेंस। तो we understand that we aspire for continuous happy, continuous happy के लिए, और realise it we have understand harmony at all level of our living and live accordingly. तो ये हमारा क्या होता है? रेवरेंस होता है। क्या होता है? रेवरेंस मतलब श्रद्धा होता है। ठीक, अब अगला आता है ग्रेटिट्यूड। क्या आता है? ग्रेटिट्यूड मतलब आभारी। आभार क्या होता है? आपको मान लीजिए चोट लग गया, कहीं गिर गए आप, मान लीजिए यहाँ आप हैं, चोट लग गया, गिर गए, तो मान लीजिए यह व्यक्ति आपका सहायता कर दिया, तो सहायता करने के बाद जो भावना होती है वही हमारा होता है ग्रेटिट्यूड मतलब आभार। आभार उन लोगों के लिए स्वीकृति की भावना है जिन्होंने मेरा उत्कृष्टता के लिए प्रयास किए हैं। आभार एक भावना है जो लोगों द्वारा सहायता प्राप्त करने के बाद होती है। अगर यह व्यक्ति आपका सहायता कर दिया तो वही जो भावना यानी कि सहायता करने के बाद जो भावना जनरेट होती है वही हमारी कहलाती है ग्रेटिट्यूड।
अगला हमारा आता है लव, मतलब प्रेम। तो प्रेम क्या है? एक कंप्लीट वैल्यू है, एक पूर्ण मूल्य है। देखिए लव में क्या होता है? रिस्पेक्ट भी होता है, सारा यानी जितना भी वैल्यू है सारा वैल्यू जो है लव में क्या होती है? समाहित होती है। तो इसीलिए बोला जाता है जो प्रेम है, जो लव है, लव क्या है? एक पूर्ण मूल्य है। जिन मतलब कि जो लव होती है एक पूर्ण मूल्य है जिनमें सारी ह्यूमन बींग्स की भावनाएं इसमें समाहित होती हैं। हर चीज़, जैसे कि माता पिता का प्यार, भाई बहन का प्यार, दोस्ती का प्यार, यही हमारा होता है लव। तो लव में क्या होता है? डीप फीलिंग होती है, डीप अफेक्शन होता है, ठीक। तो यही देखिए एक फीलिंग दो प्रकार की होती है। अगर डीप फीलिंग हो, डीप अफेक्शन हो, किसी के बारे में आप सोचें, बहुत ज़्यादा सोचें, तो यही मतलब होता है प्यार। तो लव का मतलब क्या होता है? डीप फीलिंग, किसी के बारे में ढेर सारा सोचो आप, ढेर सारा आपको दुख हो, दर्द हो, तो यही बोला जाता है लव। लव में क्या होता है? एक पूर्ण मूल्य होता है, यानी एक संपूर्ण वैल्यू होती है, कंप्लीट वैल्यू होती है, जिसमें सारे ह्यूमन बींग्स की भावनाएं जुड़ी होती हैं। तो लव को पूर्ण मूल्य कहा जाता है क्योंकि ये सभी मनुष्यों से संबंधित की संबंधित भावना है। अब यहाँ पे आता है जैसे कि भाई बहन का प्यार, फ्रेंड का प्यार, ठीक। तो it start with identifying that one is related to other human beings and it slowly expand the to feeling of being related to all human beings. अब यहाँ पे आता है अगला जस्टिस, मतलब न्याय। जस्टिस मतलब क्या होता है? न्याय। तो न्याय रिश्तों में मूल्यों की मान्यता है। Justice is the recognition of value in relationship, मतलब जो जस्टिस है, जो न्याय है, ये रिश्तों में मूल्यों की मान्यता है, उनकी पूर्ति और पूर्ति के सही मूल्यांकन के परिणाम परिणाम स्वरूप आपसे क्या होती है? खुशी होती है। अगर यहाँ पे राइट कहा गया justice in the recognition of value their fulfilment the right evolution, देखिए right evolution of fulfilment resulting in the mutual happiness. Justice concerns itself with the proper ordering of things and people within society. There are four elements: recognition of the values, fulfillment, evolution and mutual happiness ensured. When all the four, when all the four are ensured, then justice क्या होगी? इंश्योर्ड होगी, मतलब सुनिश्चित होगी। देखिए अगर ये चारों चीज़ को आपने पहचान लिया, वैल्यू को, फुलफिलमेंट करना, इवोल्यूशन करना और म्यूचुअल हैप्पीनेस को, तो अगर इन चीज़ों को अगर आपने पहचान लिया तब यहाँ पे हो जाती है जस्टिस, मतलब न्याय। अगला आता है डिफरेंटिएशन, मतलब डिसरिस्पेक्ट।
डी रिस्पेक्ट मतलब क्या होता है? डी रिस्पेक्ट का मतलब क्या होता है? अनादर। तो अनादर का अर्थ यही है कि शरीर की विशेषताओं, भौतिक सुविधाओं या विश्वास के आधार पर अन्य को स्वीकार करना और सही मूल्यांकन ना हो उसमें, तो ये हमारा होता है डी रिस्पेक्ट। अगर आपने अपने इरादे के अनुसार आपने आपको क्या करना है, आपके लिए क्या सही है, वही हमारा होता है इंटेंशन, मतलब इरादा। तो इरादा वह वैल्यू है जो हमारी प्राकृतिक स्वीकृति की आकांक्षा करता है। इरादे में हर इंसान वही करना चाहता है जो उसके हिसाब से सही हो, जो उसके हिसाब से सही हो, व्हाट इज राइट। तो in intention every human being want to do what is right. Competence, competence का मतलब होता है क्षमता, ठीक। तो क्षमता क्या है, कॉम्पिटेंस क्या है? कॉम्पिटेंस आकांक्षा को पूरा करने की क्षमता है, यानी कि जो कॉम्पिटेंस है, क्षमता आकांक्षा को पूरा करने की क्षमता है। क्षमता की कमी हो सकती है जिसे विकसित करने की आवश्यकता है। अगर आप ढेर सारा प्रैक्टिस करोगे, डेवलप करोगे, अंडरस्टैंडिंग करोगे आप बहुत ज़्यादा उस पर, यहाँ पे डेली आप जैसे मान लीजिए आपको मैथ है, मैथ आपको नहीं आ रहा है कोई चीज़, तो उस पर आप डेली प्रैक्टिस करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करो, तभी तो जनरेट होगी। तो ये बोला जाता है कॉम्पिटेंस, मतलब क्षमता। क्षमता जो है आकांक्षा को पूरा करने की क्षमता है, ठीक। क्षमता की कमी हो सकती है जिसे विकसित करने की आवश्यकता है। अब आगे यहाँ पे दिया गया difference between reaction and response. तो देखिए बताना है आपको difference between reaction and response में अंतर क्या है, ठीक। अगर इरादे में डाउट हो तो हमारा होता है रिएक्शन, अगर इरादे में डाउट ना हो तो हमारा होता है रिस्पॉन्स, मतलब जिम्मेदारी। तो इरादे पर संदेह, जलन, गुस्सा होना, लड़ना, वो हमारा होता है रिएक्शन। और रिस्पॉन्स क्या होता है, इसका उल्टा होता है। अगला आता है difference between respect and differentiation, ठीक। अगर रिस्पेक्ट जो है इसमें राइट इवोल्यूशन हो तो हमारा क्या होता है, रिस्पेक्ट होता है। राइट इवोल्यूशन ना हो तो डिफरेंटिएशन होता है, ठीक। अब यहाँ पर दिया गया डिफरेंटिएशन मतलब क्या होता है, अनादर होता है, ठीक। हम उस संबंध के स्तर पर देख पाते हैं, हम दूसरों के साथ संबंधित महसूस करते हैं, हम अन्य के इरादे पर संदेह नहीं करते हैं। तो यही हमारा होता है इसमें रिस्पॉन्स में। और डिफरेंटिएशन मतलब क्या होता है, अगर राइट इवोल्यूशन ना हो, राइट इवोल्यूशन ना हो तो रिस्पेक्ट होता है। अगर राइट इवोल्यूशन, एक सेकेंड, अगर राइट इवोल्यूशन हो तो रिस्पेक्ट होता है, अगर राइट इवोल्यूशन ना हो तो डिफरेंटिएशन होता है।
Respect for other is generated by the right evolution. देखिए हम दिया गया ना, अगर राइट इवोल्यूशन हो, राइट अंडरस्टैंडिंग हो, तो वही हमारा होता है रिस्पेक्ट। और इसी का उल्टा, इसी में जात पात आ जाए, हर चीज़ आ जाए, इसमें स्ट्रगल हो, तो हमारा हो जाता है यहाँ पे डिफरेंटिएशन। जनरेशन का गैप हो, जेंडर बायस हो, कास्ट स्ट्रगल हो, पावर प्ले एंड डोमिनेशन हो, तो डिफरेंटिएशन हो जाता है, मतलब अनादर, अनादर। तो देखिए रिस्पेक्ट का उल्टा होता है डिफरेंटिएशन, मतलब अनादर। अब बताना है आपको कि डिफाइन करना है कि लव क्या है और how can we say that love is the complete value. ठीक, तो लव में क्या होता है, डीप फीलिंग होती है, डीप अफेक्शन होता है, दिस इज कंप्लीट वैल्यू। ये सारा चीज़ आप बता देंगे तो ये हमारा होता है लव। तो love is called the complete value and this in the feeling of relatedness to all human beings. It is the emotion of strong affection and personal attachment. देखिए प्रेम में क्या होता है कि डीप फीलिंग होती है, डीप अफेक्शन होता है, किसी के बारे में आप ज़्यादा सोचो। देखिए फीलिंग होता है दो प्रकार की, अगर फीलिंग ज़्यादा डीप हो, डीप अफेक्शन हो, so that is called love. So love क्या होता है, love is a complete value, एक पूर्ण मूल होती है जो सारे ह्यूमन बीइंग की भावनाओं से जुड़ी होती है। ठीक, the word love can refer to variety different feeling, state and attitude ranging from generating pleasure. ये सारा चीज़ आप लिख देंगे इसमें लव में। पूरा मैंने ऊपर डिटेल्स बताया आपको। इसका एग्जाम्पल दे सकते हैं, भाई बहन का प्यार, दोस्तों का प्यार, माता पिता का प्यार। अब आता है यहाँ पे अगला कि what do what do you mean by the differentiation relationship, what are the issue on which differentiation in relationship in prevalently in the society. Okay, अब देखिए रिस्पेक्ट के बारे में बताना आपको, सारा चीज़ आप बता सकते हैं यहाँ पे। अगर राइट अंडरस्टैंडिंग हो, अगर राइट अंडरस्टैंडिंग हो, राइट इवोल्यूशन हो, तो हमारा होता है रिस्पेक्ट। और इसी का उल्टा हो तो डिफरेंटिएशन होता है। डिफरेंटिएशन का मतलब ही होता है अनादर, अनादर, ठीक। तो respect means means accepting individuality and doing right evolution. अभी राइट इवोल्यूशन होता है किसमें होता है, आप में होता है। Our basis for respect today is largely quite contrary to our discussion above. Instead of respect being basis of similarly or one right evolution, we have made into something on the basis of which we differentiate. तो देखिए सम्मान का अर्थ ही है व्यक्तित्व या फिर व्यक्तित्व का भाव प्रधान वस्तु है। यह सम्मान की ओर पहला बुनियादी कदम है। एक बार जब हमने महसूस किया कि हम अलग-अलग हैं, तभी हम दूसरों से अलग खुद को देख सकते हैं। यानी कि यहाँ पे हर एक व्यक्ति का अलग-अलग क्या होता है, सम्मान होता है।
सोशल में हो गया, दोस्तों में हो गया, रिलेशन में हो गया, पोस्ट पे हो गया, ये सारा चीज़ें आपका सम्मान में होता है। And this is right evolution and right understanding, accepting individuality. और इसी का उल्टा हो जाता है डिफरेंटिएशन। सोसाइटी के बारे में बताना तो आप यहाँ पे बोल सकते हो, यहाँ पे दिया गया है today we are differentiating in the name of respect, we other differentiate people on the basis of their body, on the basis of their wealth and and possession, on the on the basis of their beliefs, मतलब विश्वास। There is no there is no notion of respect in the term of right evolution, मतलब अगर राइट इवोल्यूशन ना हो, देखिए मैंने पूरा बताया आपके यहाँ पे, देखिए राइट इवोल्यूशन अगर हो, राइट अंडरस्टैंडिंग हो, अगर ना हो तो डिफरेंटिएशन, अगर हो तो रिस्पेक्ट। अगला दिया गया है यहाँ पे what is the basic of respect for human beings. अब देखिए ह्यूमन बींग्स के लिए रिस्पेक्ट क्या है बताना है आपको, और do you see that the other human beings is also similar to you, उसी को एक्सप्लेन करना है। तो ये सारा चीज़ आप यहाँ पे लिख सकते हो, रिस्पेक्ट के बारे में पहले बता दीजिए, ठीक। देखिए रिस्पेक्ट मतलब क्या होता है, individuality, this sense of individuality is prime, मैंने पूरा बता दिया आपको। देखिए राइट इवोल्यूशन हो गया, to be evoluted as I हो गया, मैंने पूरा डिटेल से बताया आपको ऊपर, यहाँ आप देख सकते हैं। वही बार बार क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछेगा, ये सारा चीज़ आप वहाँ पे लिख देंगे, ये सारा चीज़। देखिए यहाँ पर लिखा गया ना कि if we respect human beings on the basis of I, तो आपको ये चीज़ फॉलो करनी होगी। I want happiness and prosperity, the other to want to be continuously happy and prosperous. Next, to be happy I need to understand and live in harmony at all four level of my living. The other also need to understand and live in harmony at far at all four level of his या फिर her living. The activities in in me मतलब मुझ में क्या हो कंटिन्यूअस हो सकता है हो। We can check this for our desire, thought, expectations. It is the same for the other I as well. तो ये सारा चीज़ आप यहाँ पे लिख सकते हो। आपका यहाँ पे और basic expression in the same, we both need to have right understanding, मैंने पूरा बताया आपको सारा चीज़, which is to understand and live in harmony at all four levels of our living. Our program action is the same, the activities and powers of the self and continue self are continuous and the same in the both of us at the level of I. Our potential is the same. ठीक, thus other is similar to me. When we are able to see that the other similar to me, We are able to recognize the feeling of respect in the relationship. If not, we other either hold ourselves more or less than the other and this only lead to differentiation. ये सारा चीज़ मैंने भैया आपको डिटेल्स ऊपर बताया मैंने आपको। देखिए यहाँ पे ये सारा चीज़ आप वहाँ पे बता सकते हो। देखिए सारा चीज़। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank for watching my video. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you. तो कल हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट फोर ऑफ human value. तो आज के लिए बस इतना है। Thank you.